हाउर फीक्स सैमसंग ग्रेन प्राइम 4G हैंग और रिस्टार्ट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस पर हैंग और रिश्टार्ट प्रॉब्लम सौर्फ किसे कर सकते हैं यहां पर दोस्तों क्या होते हैं जब हमारे दिवाइस हैंग हो जाते तो वह अपने आप रिश्टार्ट हो जाते हैं तो यह किस तरीके का प्रॉब्लम है और आपको कैसे यह प्रॉब्लम फिक्स करना होगा आज के इस वीडियो पर मैं आपको solution बताने वालो, वीडियो को अंतक देखे, जो भी solution मैं आपको बताँगा, उसको follow करे, आपका problem solved हो जाएगा, ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया आए, तो subscribe करते हुए bell icon को click करे, अगर आप online पैस तो यहाँ पर दोस्तों जो hank and restart problem है, ठीक है, तो उसको fix करने के लिए, आपको सबसे पहले तो storage में से clean up करना होगा, storage को clean कीजिए, और mobile पे कई सरे applications है, तो इसको delete कीजिए, ठीक है, बहुत बड़ा applications आप use करते हैं, तो उसका data को clear करकी use कीजिए, इस से आपका जो RAM है वो खाली होगा, ठीक है, और कोई भी दोस्तों application जो की bad applications होगा, उनको भी delete कर दीजिएगा, bad application जैसे की कोई unknown website से install किया ह application, ठीक है, तो उनको delete कीजिए, और अपने space को free up कीजिए, उसके बाद my files पे जाए, और यहाँ पी भी दोस्तों storage को free up कीजिएगा, ठीक है, जब storage आपका 40-30% empty हो जाएगा, तब आप अपनी mobile software को update करेंगे, ठीक है, mobile software को update करेंगे, mobile software update होने के साथ इसाथ, आपका problem solve हो ज और restart का जो issue है, आप इसी तरीके से fix कर सकते हैं, तो यह solution को आप follow करके देखे, problem solve हो जाना चाहिए, अगर solve हो जाता ही, तो आच्छी बाद है, अगर इसके बाद भी problem आते है, तो आपको जाना है general management, reset and then factory data reset, ठीक है, factory data reset पे जाके आपको directly mobile reset कर देना है, जैसे reset करोगे, आ आपका problem solve हो जाएगा, तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने hang and restart problem को fix कर सकते हैं, तो जितना भी मैंने आपको solution बताया हो दोस्तों, उसी को follow कीजिएगा, तो आपका problem solve हो जाएगा, आपको कोई भी डिक करते बात में नहीं होगा, ठीक है, तो जो possible solution था मैंने आपको वही बताये, तो आप भी उसी को follow कर लेना, उमीद करते हैं, आपको ये वीडियो पसने होगा, thanks for watching.